गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं हूं Amit Tiwari और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel focus on physics. बच्चों, आज के थंबनेल को देख करके आपको पता चल गया होगा कि आज हम क्लास ट्वेल्थ के लिए PHYSICS से रिलेटेड, जो कि 2025 के लिए इंपॉर्टेंट है, चैप्टर 10 तरंग प्रकाशिकी यानी कि WAVE OPTICS से रिलेटेड 25 OBJECTIVE देखने वाले हैं। स्पष्ट रूप से नीचे लिखा हुआ है कि जो क्लास छोड़ेगा वो पछताएगा। मींस आप समझ सकते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट आज का क्लास होने वाला है। सो तो चलिए शुरू करते हैं आज के OBJECTIVE को। Question number 1, according to Newton light consist of tiny particles called as, यानी कि न्यूटन के अनुसार प्रकाश में छोटे-छोटे कण होते हैं जिसे कहा जाता है। बच्चों, न्यूटन साहब ने 1675 में अपना एक थ्योरी दिया था जिसको कहा जाता है कर्पस्क्यूलर थ्योरी, यानी कि कणिका सिद्धांत। उसमें उन्होंने बताया था कि जब लाइट ट्रेवल करते हैं तो उस लाइट के साथ छोटे-छोटे पार्टिकल भी ट्रेवल करते हैं। यानी कि ऐसे कह सकते हैं कि लाइट का कंपोजिशन, लाइट जो कंपोज्ड होता है वो छोटे-छोटे पार्टिकल से होता है, छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर के बने हुए होते हैं और उस पार्टिकल को कर्पसल्स कहा जाता है। हालांकि इनके थ्योरी को 1850 में फोकॉल्ट के द्वारा गलत साबित कर दिया गया था। क्यों गलत साबित किया गया था, आगे एक क्वेश्चन मिलेगा उसमें हम समझेंगे। Next question number 2, which property of light cannot be explained Newton's corpuscular theory? प्रकाश के किस गुण की व्याख्या न्यूटन के कणिका सिद्धांत के अनुसार से नहीं की जा सकती है? बच्चों, रिफ्लेक्शन का पॉसिबल है, रिफ्लेक्शन का भी पॉसिबल है, ठीक है ना, लीनियर मोशन का भी पॉसिबल है, यानी कि लाइट जो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, इसमें डिफ्रेक्शन की पॉसिबिलिटी नहीं है, यानी कि डिफ्रेक्शन यानी कि विवर्तन के बारे में उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया था या उनके थ्योरी के अनुसार डिफ्रेक्शन को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है। Next question number 3, according to Newton particle theory the speed of light is. Newton के कणिका सिद्धांत के अनुसार प्रकाश की गति होती है। बच्चों, न्यूटन साहब ने कहा था कि लाइट का स्पीड डिफरेंट डिफरेंट मीडियम में डिफरेंट होता है। एयर में अलग होगा, वाटर में अलग होगा, बाकी हर एक जगह पर, मतलब कि हर एक मीडियम में अलग-अलग होते हैं। लेकिन वो इस बात का एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाए कि डिफरेंट मीडियम में लाइट का स्पीड डिफरेंट क्यों होता है। इसलिए 1850 में अभी जस्ट हम पढ़े हैं कि फोकॉल्ट के द्वारा न्यूटन के थ्योरी को गलत करके और यह साबित किया गया कि लाइट का स्पीड डिफरेंट मीडियम में डिफरेंट क्यों होता है।
खैर, इसमें देख लें कि न्यूटन के जो पार्टिकल थ्योरी था उसके अनुसार लाइट का स्पीड डेंसर में कम होगा, विरल माध्यम में कम होंगे और सघन माध्यम में ज्यादा, ज्यादा होंगे। सो ठीक है ना। चलिए next question number 4, corpuscles are emitted from, कणिका उत्सर्जित होते हैं। न्यूटन साहब ने जिस पार्टिकल की चर्चा की थी वह लुमिनस ऑब्जेक्ट से रिलीज होता है। लुमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है कि वैसा ऑब्जेक्ट जिससे लाइट इमिट होता है, ठीक है ना, उसको लुमिनस ऑब्जेक्ट कहेंगे हम। Next question number 5, which property of light can not be explained by Huygens wave theory. प्रकाश के किस गुण की व्याख्या हाइगेंस के तरंग सिद्धांत से समझाया नहीं जा सकता है? बच्चों, रिफ्लेक्शन को समझाया जा सकता है, रिफ्लेक्शन को भी समझाया जा सकता है, डिफ्रेक्शन को भी समझाया जा सकता है, जिसको न्यूटन नहीं समझा पाए थे, सिर्फ पोलराइजेशन को नहीं समझाया जा सकता है। अच्छा, हाइगेंस के बारे में एक छोटी सी स्टोरी कहीं कहीं मिलती है कि हाइगेंस ने कहा था कि लाइट जो ट्रेवल करता है, यानी कि लाइट को ट्रेवल करने के लिए किसी मीडियम की जरूरत होती है। अब इस पर क्वेश्चन एराइज हो गया कि आखिर लाइट को ट्रेवल करने के लिए जब मीडियम की जरूरत है तो लाइट स्पेस में कैसे ट्रेवल करता है जहां मीडियम है ही नहीं, जो स्पेस है कंप्लीट वैक्यूम है, निर्वात है। तब इन्होंने मनग्रंथ एक कहानी बताया था कि हमारा जो पूरा ब्रह्मांड है वो एक प्रकार का मटेरियल से भरा पड़ा है, जिसको लुमिनिफेरस, जिसे लुमिनिफेरस ईथर कहा जाता है। इसका नेचर इलास्टिक होता है, यानी कि इलास्टिक प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, लचीला होता है। और यह ऐसा एक मीडियम है जिसको हम देख नहीं सकते हैं। ये पूरे ब्रह्मांड में इससे भरे पड़े हैं, पूरे ब्रह्मांड इससे भरा पड़ा है और लाइट इसी की मदद से स्पेस में चलता है। बाद में इस थ्योरी को गलत कर दिया गया क्योंकि इसके बारे में कोई प्रूफ मिला ही नहीं कि ऐसा कोई मटेरियल भी होता है, सो ऐसा कोई सब्सटेंस भी पाया जाता है। So next question number 6, according to Planck quantum theory light is composed by a small packets of energy called. Planck के क्वांटम सिद्धांत के अनुसार प्रकाश ऊर्जा के छोटे-छोटे बंडलों या पैकेटों से मिलकर बने होते हैं, वह है। अब देखो, पार्टिकल्स के बारे में तो नहीं पता, लेकिन लाइट जब ट्रेवल करता है वो छोटे-छोटे एनर्जी के पैकेट में ट्रेवल करता है, यानी कि छोटा-छोटा पैकेट बना करके ट्रेवल करता है। या मीन लाइट को अगर देखें हम तो लाइट के अंदर एनर्जी के छोटे-छोटे पैकेट मिलेंगे और उस पैकेट का नाम उन्होंने फोटोन नाम दिया। ये फोट्रॉन नहीं होगा, फोटोन होगा, गलत हो गया है।
उन्होंने फोटोन नाम दिया। Next, dual nature of light is, प्रकाश की द्वैत प्रकृति है। अब तक यह साबित हो गया था कि लाइट जो होता है वो पार्टिकल नेचर के साथ साथ वेव नेचर को भी फॉलो करता है, यानी कि कण के साथ साथ तरंग की प्रकृति को भी फॉलो करता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही होगा, particle as well as wave. Next, when light is emitted from a point source the wave front will be, जब प्रकाश एक बिंदु स्रोत से उत्सर्जित हो रहा हो तो तरंगाग्र होंगे। सबसे पहले वेव फ्रंट जान लें। आप जब एक नदी के पास चले जाइए, एकदम ठहरा हुआ पानी हो, एकदम स्टील वाटर हो, उसमें एक छोटा सा पत्थर डालिए, आप देखेंगे कि पानी की लहरें ऐसे उठेंगी और चारों डायरेक्शन में, हर एक डायरेक्शन में ऐसे आगे बढ़ेंगी, देखे होंगे आप, उसी को वेव फ्रंट कहते हैं। तो कह रहा है पॉइंट सोर्स के द्वारा। तो बच्चों देखिए, ये मान के पॉइंट सोर्स है जिससे लाइट इमिट हो रहा है, रे बाहर निकल रहे हैं, ठीक है ना, बहुत सारे रे निकलेंगे, ये बाहर निकल रहे हैं पॉइंट सोर्स से। तो जो वेव फ्रंट होते हैं वह हमेशा रे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो ऐसे ऐसे खींच देते हैं, ये 90 डिग्री, ये सब 90 डिग्री के एंगल बनाएगा, जहां भी होगा ये 90 डिग्री के एंगल बनाएंगे सब जगह पर। अब आप ये जो होगा इसी को वेव फ्रंट कहा जाएगा। इसको first wave front, second wave front, third wave front. अब आप देखें वेव फ्रंट का शेप साइज कैसा है, इसमें स्फेरिकल है, सर्कुलर नहीं हो सकता है क्योंकि ये थ्री डी शेप बता रहा है, थ्री डी फिगर है, सो तो स्फेरिकल है, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question number nine, the rays of light is always perpendicular to, प्रकाश की किरणें हमेशा लंबवत होती हैं। अभी जस्ट पढ़े हैं किसके बाबू, वेव फ्रंट के। अभी जस्ट पढ़े हैं ना कि किसके लंबवत होती हैं, वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होते हैं। So next, the wave theory of light was proposed by, बच्चों लाइट के यानी कि प्रकाश के तरंग सिद्धांत को हाइगेंस के द्वारा दिया गया था। Next question number 11, what type of wave front is not possible, किस प्रकार के तरंगाग्र संभव नहीं है। अभी हम पढ़े हैं कि कोई अगर पॉइंट सोर्स है उसका लाइट किधर निकलता है, बाहर की तरफ निकलते हैं ना, और इसका अगर हम वेव फ्रंट बनाएं तो कैसा बनेगा, अभी पढ़े हैं कि गोलाकार बनेगा यानी कि स्फेरिकल बनेगा, तो स्फेरिकल के लिए तो ये हो गया। अच्छा दूसरा सिलिंड्रिकल के लिए देखिए, मान गए एक लाइन चार्ज है, जैसा मरकरी वगैरह का एग्जांपल ले लेते हैं, तो इससे लाइट क्या होंगे, बाहर निकलेंगे ना, दोनों डायरेक्शन में लाइट बाहर की तरफ निकलेगा।
देखिएगा बुआ, ये लाइट के रेज जो हैं वो बाहर निकल रहे हैं। अब इसके अगर वेव फ्रंट बनाएं तो वेव फ्रंट हमेशा रे के परपेंडिकुलर होते हैं। हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया यहां पर, ये सब 90 डिग्री के एंगल बना रहा है। अब इसका शेप देखिए, ऐसे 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 और ऐसे। तब फर्स्ट वाला कैसे बना, स्फेरिकल बना, फिर इसके बाद दूसरा बनेगा, यानी कि ये सिलेंडर, स्फेरिकल नहीं सॉरी सिलेंड्रिकल बना। तो सेकंड के लिए आप देखें सिलेंड्रिकल बना, किसके लिए, लाइन चार्ज के लिए। थर्ड नंबर प्लेन भी पॉसिबल है, बस ये बैकवर्ड वाला पॉसिबल नहीं है, यानी कि वेव फ्रंट सिर्फ आगे की तरफ बनते हैं, पीछे की तरफ नहीं बनते हैं। जैसे अभी हमने वाटर का एग्जांपल लिया था, स्टील वाटर का, उसमें आप क्या करें, एक पत्थर मारें तो क्या होगा, पानी आगे बढ़ती है ना, उसकी तरंगे आगे बढ़ती हैं। कभी आपने देखा है कि तरंगे पीछे बढ़ रही हो उसको? आज जब तरंगे पीछे नहीं जाती हो तो तरंगाग्र पीछे की तरफ भी नहीं बनेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। Next question number 12, the phase difference between two points on a wave front, यानी किसी एक तरंगाग्र पर दो बिंदुओं के बीच कलांतर होगा। तरंगाग्र एक ही है, उसके दो पॉइंट पर फेज डिफरेंस बाबू जीरो होता है। थ्योरी पढ़े होंगे तो उसमें मिला होगा। Next, intensity of light depends on, प्रकाश की तीव्रता निर्भर करते हैं। देखिए बाबू, लाइट अगर ऐसे ट्रेवल कर रहा है, ठीक है ना, इसका मीन पोजीशन हम बना दे रहे हैं ऐसे, ये अपर वाला जो हाईएस्ट डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल हुआ इसी को एम्पलीट्यूड कहा जाता है, यानी कि आयाम कहा जाता है। और ये ऊपर जो उठ रहा है इसको कहा जाता है क्रेस्ट, यानी कि शीर्ष। और जो नीचे डाउन हो रहा है इसको कहा जाता है ट्रफ, यानी कि गर्त। अब आप देखें लाइट की जो तीव्रता है ये जितना ऊपर उठेगा उतना तीव्रता बढ़ेगा, जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा उतना ज्यादा उसका तीव्रता होगा, यानी कि एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करता है। Next question number 14, when a wave passes from one medium to another which of the following remains unchanged। जब तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो निम्न में से कौन अपरिवर्तित रहता है? तो बच्चों इसका आंसर होगा फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति अपरिवर्तित रहता है, बाकी सब चेंज होता है। Next, path difference for destructive interference, विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर होता है। देखिए बाबू, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस तब बनता है जब एक क्रेस्ट दूसरे के ट्रफ से मिले या पहले वेव के ट्रफ दूसरे के क्रेस्ट से मिल जाए। तो इस कंडीशन में जो पाथ डिफरेंस होते हैं उनका formula two n minus one lambda by two होता है, जहां एन का वैल्यू 1 से स्टार्ट होगा, 1 2 3 ऐसे करके।
वहीं कंस्ट्रक्टिव रहता अगर, यानी कि रचनात्मक व्यतिकरण रहता, तो ट्रफ को ट्रफ से मिलाने पर और क्रेस्ट को क्रेस्ट से मिलाने पर कंस्ट्रक्टिव बनता है। तो यहां पर तो डिस्ट्रक्टिव पूछ रहा है, तो उसके लिए ऑप्शन बी होंगे। वहीं इसका फेज डिफरेंस अगर पूछ दे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का, ठीक है ना, फेज डिफरेंस बच्चों यहां पथांतर नहीं होगा, यहां कलांतर होगा। ये फेज डिफरेंस नहीं होगा, यहां पर कलांतर होगा। पथांतर तो यहां था ना, पाथ डिफरेंस में पथांतर होगा, यहां कलांतर होगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर होगा हो जाएगा option number B, two N minus one into pi. Next, path difference for bright fringes. Bright fringe का मतलब हो जाएगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यानी कि रचनात्मक व्यतिकरण, और इसके लिए ऑप्शन ए सही होगा, एन लैम्बडा, जहां एन का वैल्यू स्टार्ट होगा जीरो से, ऐसे चलेंगे। Next, dark fringes forms due to, निम्न में से कौन अदीप्त फ्रिंजों के लिए उत्तरदायी है? तो बच्चों डार्क फ्रिंज बनते हैं किसकी वजह से? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की वजह से, ठीक है ना, यानी कि विनाशी व्यतिकरण की वजह से। Next, path differences for nth dark fringe, अभी पढ़े हैं हम कि अदीप्त फ्रिंजों के लिए पथांतर होता है, अभी जस्ट पढ़े हैं ना, कौन सा? Option number A, two N minus one into lambda by two, अभी हम लोग जस्ट पढ़े हैं। So next question number twenty, the ratio of intensity of two waves is nine ratio one, these waves produce interference, then the ratio of maxima to minima intensity will be, यानी कि दो तरंगों की तीव्रता का अनुपात नौ अनुपात एक है। इसको लिख दीजिए I one by I two is equal to nine by one. अच्छा, हम पढ़े हैं कि I जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ए स्क्वायर के। ए का मतलब एम्पलीट्यूड यानी कि आयाम, जितना एम्पलीट्यूड बढ़ेगा उतना इंटेंसिटी बढ़ेगा, पीछे हम क्वेश्चन में पढ़े हैं। इसको लिख सकते हैं बाबू ऐसे, के कांस्टेंट हो जाएगा। अगर I one की बात करें तो के ए वन लिख सकते हैं और आई टू की बात करें तो के ए टू लिखा जा सकता है। अब यहां लिखें, फॉर्मूला क्या है, I one by I two. अब I one का वैल्यू कितना है, के ए वन स्क्वायर, और आई टू का के A two square. अब यहां देखिए I one by I two कितना है, नाइन बाई वन है ना, के से के कैंसिल, हमारे पास बच गया A one by A two का होल स्क्वायर। अब इसको लिख सकते हैं A one by A two लिखें तो स्क्वायर हट के इधर रूट चढ़ जाएगा नाइन बाई वन, यानी कि हमारे पास हो जाएंगे A one by A two, nine का रूट थ्री और वन का रूट वन हो गया ना। अब निकालना है आई मैक्सिमम बाई आई मिनिमम। तो फॉर्मूला मैक्सिमम के लिए A one plus A two करेंगे और मिनिमम के लिए A one minus A two करेंगे। जब दो एम्पलीट्यूड को जोड़ा जाता है तो मैक्सिमम इंटेंसिटी बनते हैं, और जब दो एम्पलीट्यूड को घटाया जाता है तो मिनिमम इंटेंसिटी बनते हैं। स्क्वायर कर दीजिए। अब यहां देखिए ए वन के सामने कितना है, थ्री है, तो ए वन को थ्री लिख दीजिए, ए टू को वन लिख दीजिए। आप चाहें तो एक्स के रूप में भी लिख सकते हैं, यहां ए वन को थ्री एक्स मान लें और ए टू को वन एक्स मान लें, एक्स रख दें, बात एक ही चीज है। अब थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, तो थ्री प्लस वन फोर और थ्री माइनस वन टू का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और टू का स्क्वायर फोर, कट गया चार से, तो हो जाएगा फोर बाई वन यानी कि फोर रेशियो वन। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number A, four ratio one हो जाएंगे। Next question number twenty one, fringe width inter fringe width in interference is, व्यतिकरण में फ्रिंजों की चौड़ाई होती है। फ्रिंज विड्थ देखिए बाबू, फ्रिंज विड्थ का मतलब होता है कि फर्स्ट ब्राइट जो बन रहे हैं उसके और सेकंड ब्राइट के बीच की चौड़ाई, या फर्स्ट जो डार्क बना और सेकंड डार्क बन रहे हैं उसके बीच की चौड़ाई को फ्रिंज विड्थ कहेंगे हम। अब आप देखें एक चीज, यह तो याद होगा कौन सा है, यह वाईडीएससी है, YDSC Young double slit experiment. आप देख सकते हैं ये बीच वाला जो पॉइंट है वो वो क्या होता है, ब्राइटेस्ट पार्ट होता है। ये फर्स्ट ब्राइट हो जाएगा, ये सेकंड ब्राइट हो जाएगा, ये फर्स्ट डार्क हो जाएगा और ये सेकंड डार्क हो जाएगा। तो याद रखिएगा फर्स्ट ब्राइट और सेकंड ब्राइट के बीच में उतना ही चौड़ाई होता है जितना फर्स्ट डार्क और सेकंड डार्क के बीच की चौड़ाई होती है। तो इसका ऑप्शन नंबर बाबू ए सही होगा। समझ लेते हैं डी क्या है। कैपिटल डी का मतलब जहां से लाइट इमिट हो रहा है और जिस स्क्रीन पर जा रहा है उसके बीच की दूरी, यानी कि सोर्स और स्क्रीन के बीच की दूरी। स्मॉल डी जो है वो ये जो दोनों सोर्स है जहां से लाइट एंटर कर रहे हैं उनके बीच की चौड़ाई को स्मॉल डी कहेंगे। और लैम्डा क्या हो गया, तो लाइट का वेवलेंथ हो गया, रे का वेवलेंथ हो गया, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। यहीं से बाबू देखें बी बराबर कितना होता है, D lambda by D, cross गुना करें तब B D is equal to D lambda, इसको ऐसे लिख सकते हैं beta D by D is equal to lambda. ये क्या निकल गया, वेवलेंथ निकल गया। देखिए क्वेश्चन आ गया, वेवलेंथ ऑफ मोनोक्रोमेटिक लाइट, अभी क्वेश्चन जस्ट मिला है ये। तो लैम्डा बराबर कितना है, बीटा डी बाई डी, ऊपर स्मॉल डी है और नीचे कितना है, कैपिटल डी है, ठीक है ना। आप देख लें कौन सा सही होगा, सो और small D by capital D, option number A सही होगा। So next question number 23, fringe width of dark and bright fringes. अभी जस्ट पढ़े हैं कि दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों की फ्रिंज की चौड़ाई क्या होती है, समान होती है, इक्वल टू ईच अदर होते हैं। Next, optical path in vacuum is equal to, तब बच्चों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, प्रकाशिक पथ बराबर होता है अपवर्तनांक गुना पथ लंबाई। नेक्स्ट और आज का last question, when a light wave enters from rarer to denser medium its energy will, जब प्रकाश तरंगे विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी ऊर्जा, बाबू याद रखिएगा एक पढ़े थे हम लोग कि energy neither be created nor destroyed, only can be transferred from one body to another body या one form to another form. तो जब light one medium to another medium in करेगा तो एनर्जी ना इंक्रीज होगा ना डिक्रीज होगा, वो रिमेन्स सेम होंगे। इट मे बी कि उसके फॉर्म चेंज हो जाए, ठीक है ना, लेकिन उनका जो वैल्यू होगा एनर्जी का वो हमेशा क्या होगा, सेम होगा। तो बच्चों रहने देते हैं हम, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ते रहिए। Thank you, thank you so much बाबू, थैंक यू।